दोस्तों नमस्कार, मैं दीपक पांडे मुदगल और आप देख रहे हैं the Nation. नफरतों की हद यहां तक आ गई है कि इंसानों की जान के साथ साथ अब धार्मिक स्थानों को भी निशाना बनाया जा रहा है और ये लोग ये भी नहीं जान रहे हैं कि ये नफरत की आग कैसे लग गई है। ये मामला है आगरा का और आगरा के अंदर पॉश एरिया, सबसे पॉश एरिया जिसे हम कह सकते हैं Paras Pulse apartment. Paras Pulse apartment जो है वो थाना लोहा मंडी, आगरा के अंदर जो लोहा मंडी थाना है उस उससे महज चंद दूरी पर ही है। और इस पारस पल्स अपार्टमेंट के अंदर एक मजार थी, मजार जिसे हम दरगाह भी बोलते हैं, जिस पर हिंदू हो मुसलमान हो सभी जाते हैं, अपनी इबादत करते हैं और मन्नत बांधते हैं, धागे बांध के आते हैं और मन्नत पूरी हो जाती है तो चढ़ावा भी लेकर जाते हैं। ये सभी जगह है, ऐसा नहीं कि मैं सिर्फ वहां की बात कर रहा हूं। आप अजमेर के अंदर चले जाइए, आप मध्य प्रदेश रायसेन के अंदर आ जाइए, ऐसे तमाम जगह हैं जहां पर मजार हैं, दरगाह हैं, वहां पर हिंदू मुस्लिम बराबर संख्या में जाते हैं। और इन सब जगह को भी अब तथाकथित असामाजिक तत्वों ने, या यूं कहें कि तथाकथित हिंदूवादी संगठनों ने निशाना बना दिया, जो कि बेहद संवेदनशील है। भारी पुलिस बल वहां पर तैनात हो चुका है। भारी पुलिस बल तैनात इसलिए हुआ कि यह सब जो वाक्या है वो बड़े अजीबो गरीब और नाटकीय ढंग से घटा। नाटकीय ढंग यह था इसमें कि ऐसे ही कोई मजार नहीं तोड़ सकता, मजार के लिए पूरी रेकी की गई होगी, कितने समय से यह अभियान चला होगा, किस तरीके से सोच पली होगी। इसके बाद यह मजार को साफ कर दिया। वहां पर पथराव करने का भी पुलिस बता रही है, पथराव करने का प्रयास किया गया। पारस अपार्टमेंट में पारस पल्स एक्सटेंशन है, पारस पल्स अपार्टमेंट है, पारस पल्स मार्ट है, एक काफी बढ़िया जगह है जहां पर लोग अंदर रहते हैं। और उसी गेट के अंदर एक मजार हुआ करती थी जो परिवार के जिस जैसे स्थल पर पूजा करने वाले होते हैं, ऐसे ही वहां के यूं कहें खादिम जो थे वो वहां पर साजिद नाम के खादिम हैं, जो ये बता रहे हैं कि किस तरीके से किस तरीके से बिजली गुल कर दी जाती है। और बिजली गुल करने के बाद बाबा जी का बुलडोजर, पर वो बाबा जी का नहीं है, अभी तो ये बुलडोजर किसी असामाजिक तत्वों का है, लेकिन लोग बाबा जी के बुलडोजर को फेमस कर चुके हैं। तो क्या इसके पीछे बाबा जी की सोच हो सकती है, या उनकी सोच को कुछ असामाजिक तत्वों ने अपने अंदर उतार लिया तो क्या बाबा जी भी असामाजिक हो गए? क्या ऐसा ही कुछ है बुलडोजर चलाने का मतलब?
कुछ असामाजिक तत्वों ने बुलडोजर चलाकर मजार साफ कर दी और साजिद बताते हैं कि जब उनकी भतीजी लाइट गुल हुई, इसके बाद छत पर गई। छत पर जब वो जाती है तो देखती है कि बुलडोजर्स के द्वारा मजार को साफ किया जा रहा है, दरगाह को हटाया जा रहा है, तोड़ा जा रहा है। उस वक्त वो तुरंत अपने परिजनों को सूचना देती है। देखते ही देखते परिजन वहां पर आसपास सूचना करते हैं उन सभी को जो वो मजार और दरगाह पर प्रति गुरुवार आया करते थे। लोहान छोड़ने जाते हैं लोग, मन्नत मुराद मांगने जाते हैं, आत्म शांति के लिए भी जाते हैं। यही दैविक स्थल और पूजा स्थलों की व्यवस्था होती है। तो वहां पर काफी हिंदू मुसलमान सब इकट्ठे हुए और सबने आकर वहां पर पारस पल्स अपार्टमेंट के बाहर प्रदर्शन करना चाहा, लेकिन तब तक पुलिस भी पहुंच गई और पुलिस ने किसी को अंदर घुसने नहीं दिया। अब मीडिया का दावा है कि पुलिस जवाब से बच रही है और पुलिस इस समय मीडिया वालों के साथ कोई भी बात करने के मूड में नहीं है। अब उनका मूड हो ना हो, लेकिन इस वक्त यह है कि उनके पास जवाब देने कोई तर्क नहीं होगा, क्योंकि किस तरीके से अपार्टमेंट के अंदर, गेट के अंदर एक दरगाह हुआ करती थी और यह दरगाह तीन दशक, आ, तीन दशक नहीं, तीन पीढ़ी, दशक तो दस साल हो जाएंगे, तीन पीढ़ी मतलब इसको हम 300 साल पुराना भी बोल सकते हैं कि 300 साल पुरानी मजार को कैसे निशाना बनाकर गिरा दिया गया और इन सब के चलते वहां पर तनाव की स्थिति बन गई है। खैर, अब जो भी है वहां पर, लेकिन साजिद द्वारा यही आरोप लगाया जा रहा है कि यह सब साजिश है और जानबूझकर किया गया है। जानबूझकर किया गया होगा तभी तो यह सब हुआ है। बीते दिनों देख तो रहे हैं आप हालात क्या चल रहे हैं। नुपुर शर्मा को छोड़ दिया जाता है, मोहम्मद जुबैर को गिरफ्तार कर लिया जाता है। इसके बाद हाल ही में जिस तरीके से काशी के अंदर आप देख रहे हो कि वाराणसी के अंदर किस तरीके से मामला गरमाया हुआ था, बाबा मिल गए तो फुव्वारा जिंदाबाद, इस तरीके से ये सब चीजें चल रही हैं और इन सब के चलते महंगाई और बेरोजगारी पर पर्दा डाला जा रहा है। लेकिन ऐसे मुद्दे जन्म अभी भी लिए हुए हैं। लोगों के पेट में आग अभी भी शायद भूख की नहीं लग रही है या महंगाई का दर्द किसी को नहीं है, मतलब महंगाई तलवार बनकर गर्दन पे अभी तक लटकी नहीं है। और यही लोग या तो हिंदू हृदय सम्राट बनने के चक्कर में ये सब करे जा रहे हैं, जिसका पछतावा आज नहीं तो कल होगा जरूर, क्योंकि श्रीलंकाई दे-, श्रीलंकाई जैसे देश को भी ये पछतावा हुआ तो क्यों ना आने वाले दिनों में भारत को भी ये पछतावा हो जब फॉरेन रिजर्व गिरता चला जा रहा हो। ऐसे में आप मजार गिराकर क्या देश की महंगाई रोक देंगे? क्या आप मुसलमानों को टारगेट कर कर बेरोजगारी के नाम की आवाज को दबा देंगे? होगा क्या?
इन सबसे? क्या देश के अंदर बढ़ते पेट्रोल के दामों को लेकर आप मुसलमानों की बस्ती में आग लगा देंगे तो पेट्रोल के दाम में लगी आग बुझ जाएगी या कम हो जाएगी? यह देश सवाल कर रहा है आज। इन सब के बीच में ऐसे असामाजिक तत्व भी पल रहे हैं जो सांप्रदायिक तनाव को बढ़ावा दे रहे हैं और साथ-साथ हिंदू मुस्लिम दंगे जैसी व्यवस्था, अव्यवस्था या घृणतापूर्ण काम, क्रूरतापूर्ण काम करवाना चाह रहे हैं, जो कि इनको याद हो अभी आ, समाजवादी पार्टी के नेता अखिलेश यादव ने एक बयान भी दिया था, ऐसा ना हो कि भाजपा तिरंगा यात्रा के दौरान दंगा करा दे, क्योंकि पिछली तिरंगा यात्रा में कासगंज में भी दंगा हुआ था। तो ये सब क्या उसकी एक बिसात है जो धीरे धीरे बिछाई जा रही है। कहानी कहीं से भी शुरू हो, पहले फुव्वारा और शिवलिंग से शुरू होकर कहानी नुपुर शर्मा और मोहम्मद जुबेर तक पहुंचती है, सरतन से जुदा से लेकर कहानी आगे बढ़ती है। फिर इसके बाद कन्हैया लाल हो, उमेश कोले हो, रियाज अटाड़ी हो, मोहम्मद गौश हो, या फिर इसके बाद सब चलता चला जा रहा है। और हर मस्जिद के नीचे शिवलिंग ढूंढे जा रहे थे। और इसके बाद ये सब एक बिसात, क्या 2024 की तैयारी चल रही है भाजपा की? ये देश इस समय ये समझना चाह रहा है, क्या इन सबसे लोगों का पेट भर जाएगा? क्या नफरत भर देने से भूख नहीं लगेगी? क्या नफरती भाषणों से हम सब कुछ पेट भर लेंगे या हमारी बेरोजगारी दूर हो जाएगी और बेकार बैठे लोगों को धंधा मिल जाएगा? ये शायद सब उसी तरफ बढ़ने की ओर इशारा कर रहा है। और ये जो मजार गिरा दी गई है, हम कह रहे हैं ना कि यहां तो इंसानों को नहीं बख्शा जा रहा, ये तो मजार है। मतलब इंसानों की जान की भी परवाह नहीं और देवी स्थानों की भी परवाह नहीं, निरंकुश होकर तानाशाही हावी है। और जिस तरीके से मोदी जी की सत्ता बेकाबू है, समझ आ रहा है कि कौन क्या कर रहा है और किस तरीके से ये जो मजार अब <clears throat> हटा दी गई है, साफ कर दी गई है, क्या इसका पुनर्निर्माण हो पाएगा? इस मामले को शांत कैसे किया जाएगा? क्या हालात और बिगड़ जाएंगे? कई सारे सवाल लोगों के मन में पल रहे हैं। और जिन लोगों ने ये कांड किया है, क्या वो गिरफ्तार हो पाएंगे? क्योंकि अभी अज्ञात के नाम से तहरीर दायर की है, मतलब एफआईआर दर्ज कर ली गई है अज्ञात के नाम से। लेकिन क्या उस जो वहां पर बुलडोजर मिला है, क्या उस बुलडोजर से यह पता नहीं लगाया जा सकता कि यह नंबर किसका है, कौन इसका मालिक है? इससे क्या उन लोगों तक पहुंचा नहीं जा सकता? क्या पुलिस जानबूझकर उन्हें ढील दे रही है और योगी बाबा की खिदमत में एक मजार पेश कर दी गई है कि ये लीजिए तोड़ लाए हैं। और आपको 2024 में मोदी जी के लिए हम रास्ता साफ किए देते हैं, मुसलमान अलग किए देते हैं और हिंदू अलग किए देते हैं पूरी तरह से। क्या ये वो दरार पाटने का एक तरीका है? बहुत सारे सवाल हैं आने वाले दिनों में। आगरा के अंदर पल्स, जो पारस पल्स अपार्टमेंट के अंदर जो दरगाह गिराई गई है, ये विषय संवेदनशील है और ये देखते ही देखते अति संवेदनशील ना हो जाए। देखते हैं प्रशासन क्या कदम उठाएगा। तब तक बने रहिए हमारे साथ। मैं दीपक पांडे मुदगल और आप देख रहे थे the nation. धन्यवाद, जय हिंद।